बॉलीवुड की बारबी गर्ल Katrina Kaif और साउथ के सुपरस्टार Vijay Sethupathi की most awaited film Merry Christmas जो है वो आज पर्दे पर उतर चुकी है और फिल्म ने पहले ही दिन यानी कि आज ही रिलीज हुई है और आज ही जो है वो फैंस इस फिल्म के दीवाने हो चुके हैं और इसी के साथ जो है वो फिल्म का फर्स्ट डे और फर्स्ट रिव्यू भी सामने आ चुका है। आपके लिए बता दें कि फिल्म जो है वो काफी ज्यादा मोस्ट अवेटेड थी, जिस तरीके से फिल्म की कहानी को लेकर जो है वो आज जनता काफी ज्यादा तारीफ कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ Katrina Kaif और इसी के साथ Vijay Sethupathi की जोड़ी को भी फैंस काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं। और अब बात करते हैं फिल्म क्रिटिक्स की, क्योंकि देखिए फिल्म जो है वो आज रिलीज हो चुकी है, फर्स्ट शो देखकर जनता निकल चुकी है, जो आज सोशल मीडिया पर जमकर अपनी राय सामने रख रही है, रिव्यू दे रही है कि आखिरकार फिल्म में उन्हें क्या अच्छा लगा और क्या नहीं। और हमने जैसे कि शुरुआत में कहा कि फिल्म का जो जादू है वो दर्शकों के दिल पर चढ़ गया। जी हाँ, दिल से लेकर दिमाग पर फिल्म ने जो है वो ऐसा जादू किया है जिसको लेकर फिल्म ये कह रहे हैं कि ये 2024 का एक मास्टरपीस है। इसी के साथ आपके लिए बता दें कि फिल्म क्रिटिक और ट्रेंड एनालिस्ट तरण आदर्श ने जो है वो भी सोशल मीडिया के माध्यम से पोस्ट कर कर बताया है कि आखिरकार उन्हें ये फिल्म कैसी लगी। और तरण आदर्श ने Merry Christmas को जो है वो 3.5 स्टार्स दिए हैं और उन्होंने कहा है कि ये फिल्म जो है वो काफी ज्यादा बढ़िया है, इंटरटेनमेंट है, थ्रिलर है और इसी के साथ रोमांचक रहस्य जो है वो इस फिल्म में बना रहेगा। और जो लास्ट पार्ट यानी कि जो क्लाइमैक्स है उसमें आपको पता चलेगा कि आखिरकार इस फिल्म की किस तरीके से जो सस्पेंस भरे मोमेंट थे वो उसका आखिरकार मतलब क्या था। और इसी के साथ आपके लिए बता दें कि Katrina Kaif और Vijay Sethupathi की ये फिल्म आज जो है वो सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है। ट्रेलर से ही जो फैंस हैं वो उस फिल्म के रिलीज होने का काफी ज्यादा इंतजार कर रहे थे, क्योंकि ये फिल्म जो है वो क्राइम थ्रिलर है और इसी के बीच जो है वो जनता के बीच इसने काफी ज्यादा उत्साह पैदा किया। और आपके लिए बता दें कि मेकर्स ने इस फिल्म का दूसरा सॉन्ग भी जो है वो अब रिलीज कर दिया है। ट्रैक में Katrina Kaif और विजय की खूबसूरत केमिस्ट्री दिखाई गई है। वहीं ट्रेलर की बात करें तो इसकी शुरुआत विभिन्न क्लिपों को एक साथ कलेक्शन के साथ होती है। क्रिसमस की ईव यानी कि 24 तारीख की शाम की पुनः एक ही रात की ये फिल्म है और पूरी ही एक रात का सस्पेंस जो है वो इस फिल्म में दिखाया गया है। Katrina Kaif का सामना Vijay Sethupathi से होता है और वह मजाक में सवाल करती हैं कि क्या वह अकेला है और क्या वह उसे ए, देखने के लिए अपनी शादी की अंगूठी जो है वो चुपचाप उतार दी। जल्दी वे उसी की ओर जाती हैं और घटनाएं और यानी कि जिस तरीके से जिस तरीके से चीजें दिखाई गई हैं और वो अलग ही कहानी का मोड़ ले ले लेती हैं। उससे जो है वो आपको ये पता रहेगा कि फिल्म में जो है वो किस तरीके की चीजें चल रही हैं, संकेत मिल रहे हैं पर दिखावा धोखा आखिरकार फिल्म में क्या है, ये सारी चीजें जो हैं वो सस्पेंस में ही जो है वो फर्स्ट हाफ में छोड़ी गई हैं। जो भी दर्शक इस फिल्म को देखकर आ रहे हैं वो इस बात को लगातार कह रहे हैं कि फिल्म को समझने के लिए जो है वो पहले आपको फर्स्ट हाफ में काफी ज्यादा शांत रहना पड़ेगा और फिर जाके सेकंड हाफ में पता चलेगा कि फिल्म की स्टोरी किस तरीके से घूम रही है और आखिरकार क्या कारण था जो फर्स्ट हाफ में तमाम चीजें हुई। ये कहानी एक रात के दौरान जो एक ही रात का किस्सा है, दिलचस्प और रहस्यमय कहानी है और डार्क थ्रिलर की तरह इसमें सामने आती है। और इसी के साथ देखिए बीते दिनों मूवी की एक स्पेशल स्क्रीनिंग भी रखी गई थी, जिसके बाद फिल्म क्रिटिक्स ने भी अपने रिव्यू शेयर किए थे और उन्होंने भी जो है वो फिल्म की काफी ज्यादा तारीफ की थी। पर अब जानते हैं कि फिल्म को लेकर जो अपेक्षाएं की जा रही थी क्या फिल्म उस पर खरी उतरी है। Marry Christmas का पहला रिव्यू आपको जो है वो दुबई के एक फिल्म क्रिटिक हैं उनकी तरफ से सामने आया और उन्होंने फिल्म को जो है वो 4.5 स्टार जो है वो दिए और कहा कि ये जो है वो इंटरवेल तक दर्शकों को महसूस हो जाएगा कि फिल्म में क्या हो रहा है। और इसी के साथ आतिक सिद्दीकी ने ट्वीट किया और कहा कि ये जो फिल्म है ये मास्टरपीस है, मनोरंजन और शानदार फिल्म है, इसके लिए जो है वो थिएटर जरूर जाएं। देखिए इस फिल्म को जो है वो कई भाषाओं में जो है वो रिलीज किया गया है और जैसा कि फिल्म क्रिटिक्स की तरफ से भी कहा जा रहा है कि फिल्म में काफी ज्यादा सस्पेंस है, जिस तरीके की मांग जनता की तरफ से उठ रही थी उन तमाम चीजों पर फिल्म जो है वो काफी ज्यादा खरी उतरती हुई दिखाई दे रही है। इसी के साथ फिल्म निर्माता विघ्नेश शिवन ने अपनी Instagram स्टोरी पर भी जो है वो उस फिल्म को लेकर लिखा है और कहा है कि प्रभावशाली, और इसी के साथ डायरेक्टर की तारीफ करते हुए लिखा है कि शानदार फिल्म है, रोमांचकारी जो घटनाक्रम इसमें दिखाया गया है ये पटकथा है और इसी के साथ Katrina Kaif और Vijay Sethupathi का जबरदस्त प्रदर्शन से जो है वो बिल्कुल फिल्म जो है वो अब मतलब 2024 की एक बढ़िया फिल्म जो है वो दिखाई दे रही है। जिस तरीके से आज जनता का क्रेज जो है वो भी सोशल मीडिया के सामने सामने आ रहा है। देखिए अब लगातार अगर जनता की बात करें तो जो लोग इस फिल्म को देखकर सामने आ रहे हैं, एक यूजर ने तो ये तक कहा है कि Katrina Kaif की तारीफ में लिखा और कहा कि ये अब तक का Katrina Kaif का सबसे अच्छा काम है। इसमें Katrina Kaif ने मारिया का जो किरदार है वो काफी बखूबी तरीके से निभाया है और उस फिल्म जो है वो हमने इसीलिए देखी है कि केमिस्ट्री और जिस तरीके से लाइंस पिकअप Katrina Kaif के द्वारा की गई हैं वो काफी ज्यादा अच्छी हैं।
इसी के साथ देखिए एक और यूजर जो है वो ये लिख रहे हैं और ऐसा लग रहा है उनके इस कमेंट को देखकर कि जैसे उन्होंने अभी अभी ये फिल्म देखी है और उन्होंने कहा कि मूवी के लिए क्लास बंक कर दी, मूवी इतनी अच्छी थी कि मैंने इसे पहले पीरियड से ही खत्म कर लिया और मैं अब क्लास में वापस भी आ चुका हूं और फिल्म जो है वो काफी ज्यादा काबिले तारीफ है। देखिए साउथ रीजन में बनी ये फिल्म जो है वो अब काफी ज्यादा नाम कमाती हुई नजर आ रही है। एक दौर वो भी था जब जनता जमकर बॉलीवुड और जो है फिल्मों का बॉयकॉट कर रही थी, पर अब ऐसा लग रहा है कि बॉलीवुड से लेकर साउथ रीजन की जो फिल्में हैं वो फिर एक बार उभर कर सामने आने लगी हैं और जनता जिस तरीके से प्यार जो है वो Merry Christmas के लिए दे रही है। फिल्म क्रिटिक्स ने इसे किसी ने चार तो किसी ने साढ़े चार तो साढ़े तीन स्टार्स जो हैं वो इस फिल्म को दिए हैं। तो वहीं दूसरी तरफ सस्पेंस भरी फिल्म जो है वो इस फिल्म को बताया जा रहा है। इसी के साथ देखिए इस फिल्म की जो है वो स्क्रीनिंग कुछ दिन पहले भी रखी गई थी, जिसमें तमाम लोगों को बुलाया गया था, जिसमें नेहा धूपिया से लेकर Katrina Kaif के पति और विकी कौशल और इसी के साथ तमाम खुशी कपूर से लेकर तमाम जो बड़े सेलेब्स हैं वो फिल्म की स्क्रीनिंग के दौरान नजर आए थे। और उस समय पर नेहा धूपिया ने भी फिल्म की तारीफ करते हुए लिखा था कि फिल्म में जिस तरीके से किरदारों को और कहानी को पेश किया गया है वो काफी ज्यादा काबिले तारीफ है। इसी के साथ देखिए अगर हम बात करें कि इस फिल्म का जब से ट्रेलर सामने आया था जनता इस फिल्म का इंतजार कर रही थी और अब Katrina Kaif ने भी इस फिल्म को लेकर जो है वो अपनी अपनी राय रखी और Katrina Kaif ने कहा कि मेरी Merry Christmas को अलग अलग कलाकारों के साथ दो भाषाओं में शूट किया गया है। हिंदी और संस्करण में संजय कपूर, विनय पाठक, प्रतिमा कन्न, कन्नम और टीपू आनंद भी है। दूसरी ओर तमिल संस्करण में राधिका शरद कुमार और इसी के साथ केविन जय बाबू और रमेश विलियम तमाम भूमिकाओं में जो है नजर आए हैं। और Merry Christmas का निर्माण जो है वो रमेश तौरानी, संजय रोत्रे और केवल गर्ग द्वारा किया गया है। देखिए अब देखना अहम रहेगा कि पहले दिन तो फिल्म जो है वो दर्शकों की जिस तरीके से एक्साइटमेंट देख के लग रहा है कि लोगों को काफी ज्यादा जो फिल्म है वो पसंद आ रही है। वहीं कैटरीना ने जिहाद की रेड में यानी कि फिल्म फेस्टिवल में भाग लिया था। इसमें उन्होंने कहा था कि उनकी अगली फिल्म यानी कि Merry Christmas उनके करियर की अब तक की सबसे बड़ी चुनौतीपूर्ण फिल्म है। उन्होंने कहा था कि निर्देशक श्री राम राघवन के साथ काम करना उनका लक्ष्य रहा है। Katrina Kaif ने यह भी कहा था कि फिल्म में उनके किरदार को कुछ भावनात्मक और इंटरटेनमेंट की जरूरत थी और इसीलिए उन्होंने इस पूरे इस फिल्म को लेकर काफी ज्यादा जबरदस्त मेहनत की है और वही मेहनत जो है वो अब बड़े पर्दे यानी कि फिल्म पर भी नजर आ रही है। जिस तरीके से फिल्म ने पहले ही दिन जो है वो काफी अच्छी कमाई की है। और इसी के साथ देखिए ओपनिंग की जो आंकड़े हैं वो कुछ ही देर में सामने आ जाएंगे, पर फिल्म क्रिटिक ने कहा है कि ये फिल्म जो है वो काफी ज्यादा जबरदस्त है। खैर इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें Comment कर कर जरूर बताएं। धन्यवाद।